मेरे आसपास बहुत सारे पेड़ हैं और आपके घर के आसपास भी बहुत सारे पेड़ होंगे अशोक का पेड़ भी होगा, पीपल का भी होगा, केले का भी होगा, बेल पत्र का भी होगा सारे पेड़ आपके घर के आसपास भी होगे इन पेड़ पर देवताओं का वास होता है आपको बस ठीक उपाय करने हैं पूझा करनी हैं कैसे मैं बताऊंगी आज आपको घर के आसपास मौझूद सभी पेड़ों के उपाय बताऊंगी पीपल से लेकर बर्गा तक और केले से लेकर बिलपत्र तक एक से बढ़कर एक उपाय आपको पेड़ का वास्तु भी बताऊंगी कहां पौधा लगाएं कैसा पौधा लगाएं कौन सा लगाने से क्या फाइदा और नुकसान होगा सब बताऊंगी और आपको बिना खर्च पेड़ से सुन्दर बनने वाली ब्यूटी टिप भी देंगे चलिए शो में सबसे पहले आपको आज का पहला महा उपाय बताती हूं किसी खास काम से बाहर जा रहे हैं और उस खास काम में सफलता चाहते हैं एक चुटकी हींग लीजे और अपने उपर से उसार कर घड़ के बाहर निकल कर नौट डारेक्शन में फेक दें हर पेड अच्छा होता है शुब होता है और हमारे लिए लाब भी लेकर आता है आज मैं आपको पीपल के पेड से कुछ अचूक उपाई बताने जा रही हूँ इसके बाद आपके अंदर से पीपल के पेड का ड़ निकल जाएगा पीपल को चमतकारी माना गया है और इसमें कई देवी देवताओं का वास है इसी वज़ा से इस पेड के आसपास की गई पूजा या उपाई बहुत जल्दी असर दिखाते हैं अगर कोई भी नियम से पीपल के उपाई करेगा तो वो कुछी समय में अपनी किस्मत बदल सकता है जो लोग पैसों की कमी से परिशान है उनके लिए यहां कुछ खास उपाई है शनीवार के दिन पीपल का एक पत्ता जो नीचे गिरा हुआ है तोड़ना बिलकुल नहीं है कभी भी कोई भी पत्ता ना तोड़े जो गिरा है उसी से उपाई करे तो जो गिरा हुआ पत्ता है उसे गंगाजल से धोकर उसके उपर हल्दी और दही के गोल से अपने दाए हाथ की अनामिका उंगली से हरीम लिखे इसके बाद इस पत्ते को धूप दीब दिखाकर आपने बठुए में रख ले और शनिवार को पूजा के साथ वो पत्ता बदलते रहे यूपाई करने से आपका बठुआ कभी भी धन से खाली नहीं होगा पुराना पत्ता किसी पवित्र स्थान पर ही रखे अब दूसरा उपाई सुनिए मंगलवार को शनिवार को ब्रहम महुरत में उठे और इसके बाद फ्रेश होकर पीपल के पेड़ की ग्यारा पत्ते ले लीजे ध्यान रखे पत्ते पूरे होने चाहिए तूटे फूटे खंडित ना हो इन ग्यारा पत्तों को साफ जल में कु इसी भी हनुमान जी के मंदर जाकर बहीं बजरंग बली को अर्पित करते इस तरह यह उपाए करते रहे कुछ समय में पॉजिटिव रिजल्ट आपके सामने होंगे पीपल में रोज जल अर्पित करने से कुनली के कई अश्युब माने जाने वाले ग्रह योगों का प्रभाफ समाप्त हो जाता है शनी की साड़े साती अधया में पीपल की पूजा शनी के कोप से बचाती है इस पेड़ की परिक्रमा से ही काल सर्फ जैसे योग दूर हो जाते हैं इनकी नेगेटिव इंपक्स से छुटकारा मिलता है इसके अलावा शास्त्रों की मताबिक इस पेड़ में सभी देवी देवताओं का वास भी माना गया है तो जहां देवी देवताओं का वास है उससे डरना कैसा है इसलिए पीपल से प्यार कीजिए डर ये नहीं ये एक ऐसा पेड़ है जो 24 घंटे ऑक्सिजिन देता है एक पीपल का पेड़ लगाने से किसी भी तरीके का दुख जीवन में आपको नहीं सताता उस इंसान को कभी भी पैसों की कमी नहीं रहती पीपल का पेड़ लगाने के बाद उसे रोज जल अर्पित करें क्योंकि उसका खयाल भी तो रखना है जैसे जैसे पेड़ बढ़ा होगा आपके घर परिवार में सुक सिम्रिद्धी बढ़ती जाएगी धन बढ़ता जाएगा पीपल के बड़े होने तक इसका पूरा ध्यान रखना चाहिए तभी हैरान करने वाले फाइदे मिलेंगे अगर कोई पीपल के पेड़ के नीचे शिवलिंग रखता है और डेली उसकी पूजा करता है तो ऐसे इंसान की सारी प्रॉब्लम समाप्त हो जाती है इस उपाय से गरीब व्यक्ति भी धीरे-धीरे अमीर होने लगता है कल्यूग में हनुमान जी शीक्र प्रसन होने वाले देवता माने गए हैं इनकी क्रपा प्राप्त करने के लिए कई प्रकार की उपाय बताएगा है अगर पीपल के व्रिक्ष की नीचे बैट कर हनुमान चालेसा का पाट की आ जाए तो यह चमतकारी फल प्रदान देने वाला उपाय है शनी दोशों से मुक्ती के लिए पीपल के पेड़ की उपाय राम बान है शनी की साड़े साती और धहिया के बुरे प्रभावों को नश्ट करने के लिए हर साटड़े पीपल के व्रिक्ष पर जल चड़ा कर साथ परिक्रमा करने चाहिए इसके साथ ही शाम के समय पीपल के व्रिक्ष की नीचे दीपक जगाना चाहिए अभी पीपल से जुड़ी और बहुत जरूरी बाते करनी है एक और खास दिन इस पर और बात करूंगी पीपल की पूजा नहीं करनी है वो कौन सा दिन है आपको आगे बताऊंगी यह सारी बाते शोपर लेकिन अभी एक और जर पाई बता देती हूं आपके घर के आसपास जरूर होगा यह पेड़ पाई कीजिए और देखिए अशलेशा नक्षत्र में बर्गत के पेड़ का पत्ता ले आए और घर में जहां भी अन को रखते हैं यहां जहां पे भी आपका स्टोरू में वहां रख दीजे आपको अन क कि समस्या नहीं होगी बर्गत के पत्ते पर हल्दी से स्वास्तिक बनाकर मंदिर में रखने सेंसे की तकलीफ नहीं रहती है बर्गत का बानधा बाजार में भी मिलता है इसे अपने हाथ सबाना अच्छा रहता है कोई अगर आपको नुकसान पहुचाना चाहता है को यह बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपकी आर्थिक स्थिती भी सुधरती जाएगी पैसा भी आने लगेगा बर्गत के पत्ते पर मनुकामना लिखकर किसी भी नदी या बहते जल्में प्रभायत करने पर हर मनुकामना जल्दी पूरी होती है लेकिन ध्यान रहे ऐसा करते वे करें आई अब आपको आज का दूसरा महा उपाई क्या है यह बताती हूं क्या कोई नो कोई परिशानी घेरे रहती है अपने उपर से एक मुठी साबत मुंग उसार कर चिडिया के लिए डाल दीजे इससे संकटों से बचाव होता है बुद स्ट्रॉंग होता है सारी चिंता लुक्त उपाई हैं जो आपको पता ही नहीं है आज आपको बताने जा रही हूं आप भी जाने और दूसरों से भी बताएं सारी दिक्कते दूर होंगी मेरी तो यही कोशिश है कि मैक्सिमम लोगों तक आपकी सारी हेल्फ हो सके इन्फॉमेशन पहुंच सके अब क्या उप गरीब की क्या नाश करने के लिए अशोग बहुत सायक है इसके लिए अशोग के फूल का रोज पीसकर शहत के साथ मिलाकर इसको खाना चाहिए कुछ दिन खाते रहेंगे गरीबी का अंथों का शुक्र बली होगा लक्षमी की पूजा करते रहना चाहिए जल्द ही धन की प्र कर तावीज के रूप में धारन किया जाएं तो लाब जरूर मिलता है अशोग की व्रिक्ष को काकुल व्रिक्ष माना जाता है देवी देफताओं पर इसे अरपन करने से वो प्रसन होते हैं ऐसा करने से भक्त की सभी मनोकामनाय पूर्ण हो जाती है अब बात केले के प्राजीन समय से ही पूज और पवित्र माना गया है केले के फल तना और पत्तों को हमारे पूजा विधान में अनरेक तरह से उपयोग किया जाता है यह शुबयार पावित्रता का प्रतीग है केले के वृग्ष में देवगरु भ्रस्तिधी का अवास होता है शास्त्रों के अनुसार साथ गुरुवार नियमित रूप से केली की पूजा करने से सब मनोकामनाय पूरी हो जाती है लड़कियों को अच्छा पती मिलता है गुरुवार को केले के पेड़ के नीचे या मंदर में केले के पत्तों के बीच में चौकी पर पीला कपड़ा बिचा कर ब्रस्पती और विश्नु की मूर्ती स्थापित करें पीली गाय के दूद से ब्रस्पती और विश्नु को स्नान कराए पीले फूल, पीला चंदन, गुर, चनी की डाल, पीले कपड़े दोनों देफताओं को अर्पित करें भोग में पीले पकवान या पीले फल अर्पित करें आपकी सारी मनोकामनाय पूरी होती है पूजन में केले का भोग, पूरी में भगवान जगनात और भगवान श्री कृष्ण को केले के फूल से बनी शाक का भोग लगाया जाता है केले की पवित्रता का अनुमान इस बात से भी लगाया जा सकता है कि पुराने समय में इसके तने से निकले गवे पानी से ही उपवास के लिए जैसे पापड जैसी चीजे बनाई जाती थी सुबह मौन का पालन करके स्नान करें, केले के विख्ष को प्रनाम करें, जल चड़ाएं, हल्दी की गांट, चने की दाल, कुण, केले को समर्पित करें कुम-कुम, अक्षद, फूल, आधी मंगल चीज़ें चड़ा कर परिक्रमा करें घर के आंगन के पेड को छोड़ कर, दूर लगे पेड की पूजा ही करनी चाहिए चलिए, शो में अब आपको आज का तीसरा महा उपाई क्या है, ये भी बता देती हूँ क्या किस्मत साथ नहीं दे रही? रोज दो भूंत कपूर के तेल को नहाने वाले पानी में डालकर नाईए, इससे भाग ये तेज होता है शरीर से सारी नेगिटिव एनरजी चली जाती है, और अच्छी एनरजी शरीर में आती है साथ ही सारी चिंताएं भी दूर हो जाती है, लेकिन कपूर से कोई अलरजी ना हो, ये पहले देख लीजेगा अब उसकी बाद जिससे शिफ प्रसन होते हैं, शिफ की कृपा प्राप्ती के लिए बिलपत्र और उसके व्रिक्ष का बड़ा महत्व है आप कैसे बिलपत्र से भूले बंडारी को प्रसन कर सकते हैं, आईए आपको बताते हैं बिलपत्र की व्रिक्षों को श्री विक्ष के नाम से भी जाना जाता है, जिसकी जड़ को पूझनिय माना गया है इसमें मालक्षमी का साक्षात वास है बिल्पत्र की जड़ के पास किसी शिव भक्त को घी सहित अन, खीर या मिश्थान दान करता रहना चाहिए इसे कभी दरित्ता या बुरा अभाव या कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है बिल्पत्र की जड़ का पूजन करने से सभी प्रकार के पापों से मुक्ती मिल जाती है और शिव की क्रिपा प्राप्त होती है संतान सुक्की प्राप्ती के लिए फूल, दतूरा, गंध और स्वेम बिल्पत्र चड़ा कर व्रिक्ष की जड़ का पूजन किया जाता है इसे सभी सुखों की प्राप्ती होती है बिलपत्र की जड़ का जल अपने माथे पर लगाने से सारी तीर्थ यात्राओं का पुन्य प्राप्त हो जाता है बिलपत्र की जड़ को पानी में घिसकर या उबालकर औशदी के रूप में प्रयोक किया जाता है कश्टकारी रोगों में भी ये अम्रित के समान लापकारी होती है अब वास्तु और पेड़ पौधों की बात कर लेते हैं आपको घर में कौन से पौधे लगाने चाहिए और कैसे लगाने चाहिए आईए जानते हैं वास्तु शास्त्य की अनुसारinkरमे मनी प्लांट लगाना बहुत ही शुभ होता है जोतिश के अनुसार मनी फ्लांट शुक्र ग्रहगा कारक है शुक्र की उपस्तिती में पति पत्नी के संबंग मधुरोते हैं घर में काटेदार दूध जिनके तोड़ने पर निकलता हो ऐसे पौधे नहीं लगाने चाहिए क्योंकि काटे नेगेटिव एनरजी पैता करते हैं गुलाब जैसे काटेदार पौधे लगाए जा सकते हैं पर इसे घर की छत पर रखें तो बहतर होगा घर में बास के पौधे लगा सकते हैं फैंक्शु की अनुसार बास के पौधे सुख और सम्रिधी का प्रतीक होते हैं घर या दुकान या ओफिस की पौधे एनरजी को बढ़ाने के लिए गुलदस्तों में रोज ताजे फूल लगाएं फूलों के गुलदस्ते ताजगी और सवभागी की वृध्धी करते हैं मुर्जाय फूल और पत्तियां नेगेटिव एनरजी उत्पन करते हैं बेट्रूमें किसी भी तरह के पौधे लगाने से बचना चाहिए इसे मैरेड लाइफ पर बुरा असर पढ़ सकता है डाइनिंग और ड्रॉइंग रूम में गमले रखे जा सकते हैं अगर घर की किसी भी दिवार पर पीपल उगाएं तो उसे पूजा करके हटाते हुए गमले में लगा देना चाहिए पीपल को भ्रस्पती ग्रेय का कारक माना जाता है बॉन्जाई पौधा घर में कभी भी नहीं रखना चाहिए और ना ही बाहर से लाकर लगाना चाहिए वास्तु शास्त्र के अनुसार बॉन्जाई पौधा घर में रखने वाले लोग सदस्य हमेशा आर्थिक विकास को रोकते हैं तुलसी का पौधा बेहत कल्यानकारी है शुब माना जाता है तुलसी में अंटिबाइटिक गोण हैं इसे छूनो और इसकी हवा दोनों ही फायदेबन हैं इसलिए इसे घर में जरूर लगाना चाहिए तुलसी का पौधा पौधा पौल्यूशन को भी कम करता है तुलसी का पौधा घर के ब्रहम स्थान यानि के बीच ओबीच लगाना चाहिए वैसे इसे घर के किसी भी कोने में लगाया जा सकता है इससे गंदे स्थान पर ना लगाएं गुलाब, चमपा, चमेली के पौधे घर में लगाना अच्छा माना जाता है क्योंकि इसे मानसिक तनाव और टेंशन में कमी आती है बेडरूम के साउथ वेस्ट कोने में टेरा कोटा या चीनी मिठी के फूलदानों में सूरज मुखी, अलसी या नकली फूल लगाई जा सकते हैं पूधे और फूलों का उपयोग घर के नुकीले कोनों और उबर खाबर जमीन को ढगने के लिए किया जा सकता है घर में खुबसूरत पत्ती वाले पूधे जैसे साइकस, अकलिया, अरालिया या फिर हम इस तरह के पूधे अरिया ये सब भी लगा सकते हैं खुश्बुदर फूल वाले पूधे जैसे चमपा, नाकचमपा, चमेली, बेला, रात की रानी घर में लगाए जा सकते हैं इन्हें घर के बाहर ही लगाएं घर में नकली पूधे नहीं लगाने चाहिए ये एस्थेटिक सेंस के लिहास से अशुब माने जाते हैं धूप और गंद को भी जादा अकर्शित करते हैं उची और घने वरिक्ष घर के दक्षन या पस्षिम भाग में घर की दिवारों से थोड़ा दूर लगाने चाहिए शो में बात करते हैं आज के चोथे महा उपाए की क्या है आज का सवाल ध्यान से सुनिए क्या किसी खास काम में सफलता चाहते हैं आप हकीक का पत्थर खरीदे ये पत्थर बहुत चमतकारी है इस पत्थर को सुबह नहाने के बाद किसी मंदर में चड़ा दे और इश्वर से अपने काम के लिए अपनी मनुकामना के लिए प्रात्ना करें आप जिस भी काम को सोच रहे हैं पत्थर भगवान को सोच कर चढ़ाईए और इसमें सफलता जरूर मिलेगी आईए बात करते हैं आज की स्पेशल आस्ट्रो टिप का क्योंकि पेड़ पौदो की बात हुई तो एक खास टिप आपको देना चाहती हूँ एक छोट ऐसा इंडोर बैंबू प्लांट ले आएं और इसको जितना लंबा सिलेंड्रिकल फ्लास्क होगा गास होगा उत्ता अच्छा है इसमें लंबे बैंबू डाल के घर के नॉर्थ में अगर आप बैंबू रखते हैं तो पैसे कमाने के अफसर आते हैं और अगर घर के नॉर्थीस्ट में पानी वाला बैंबू रखते हैं तो इससे आपके माइंड को क्लारिटी मिलती है और आपके आइडियास जो हैं वो अगर आप उसको एक्जीक्यूट नहीं कर पाते तो ये प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाती है फेस्बुक पर रिया मलोतरा ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है रिया शादी में आ रही अर्चनों से जुड़े उपाई जानना चाहती है शादी में अर्चन आ रही है तो एक खास उपाई कीजिए आपको डेली अपने पैर के तलवे पर और अपने अंकल के ओपर गुलाब का इत्र लगा कर सोना है और सोने से पहले मालक्षमी से प्रातना करके सोनी है सारी अर्चने हट जाएंगे एंटरेटेंट्मिन की बात बाद में आपके कल को सुधारते हैं अपनी राशी के एसाब से छोटी सी टिप को फॉलो कीजिए और आराम पाहिए सबसे पहले मेश राशी की बात मेश राशी के लोग हानुमान जी को याद करें भागे साथ दे रहा है आपका 71% विश्यब राशी के लोग करेश जी की पूजा करें किस्मत साथ दे रही है आपका 69% मिथुन राशी के लोग खाने में सोया बीन जरूर लीजे भागे साथ दे रहा है आपका 59% कर्क राशी के लोग काले रंग के जूते पहनिए भागे साथ दे रहा है आपका 52% सिंग राशी के लोग नॉन्विज बिल्कुल ना खाएं किसमत साथ दे रही है आपका 47% कन्या राशी के लोग मंदर से हनुमान जी का ठीका लाकर माथे पर लगाएं किसमत साथ दे रही हैं आपका 73% तुला राशी के लोग, घर के मंदर को साफ सुत्रा रखें, लग सपोर्ट कर रहा हैं आपको 75% प्रिश्चिक राशी के लोग, गरीबों को दूद दान में दीजिए, भागे साथ दे रहा हैं 64% धनू राशी के लोग, बुराई करने से बचना हैं आपको, किस्मत साथ दे रही हैं आपका 46% मखर राशी के लोग, सेप खाएं, घरवालों को खिलाएं और गरीबों को भी बांटें भागे साथ दे रहा हैं 55% कुम राशी के लोग, शाम को हनुमान मंदिर में आरती करें लग सपोर्ट कर रहा हैं कल के दिन आपको 68% और मीन राशी के लोग, कल के दिन छीटियों को आटा खिलाएं भागे साथ दे रहा हैं आपका 59% शोखियंत में आपको बताते हैं आज का पांचवा और आखिरी महा उपाई क्या आप बंते काम आपके बिगर जाते हैं आप अपने सीधे हाथ में काला धगा बांदे और सीधे हाथ की तरजनी उंगली में सोने का एक छला पहने शोखियंत में आपको बताते हैं आज का पांचवा और आखिरी महा उपाई क्या आप बंते काम आपके बिगर जाते हैं आप अपने सीधे हाथ में काला धगा बांदे और सीधे हाथ की तरजनी उंगली में सोने का एक छला पहने आपका कभी कोई काम नहीं अचकेगा कल है संडे यानि की फंडे और क्योंके शादियों का सीजन खत्म होने वाला है इसलिए कल होगी दुलहन की ABCD क्या आपने कभी सोचा है कि दुलहन को लाल जोडा ही क्यों पहनना चाहिए नहीं सोचा तो अब पता चलेगा ये कल बताऊंगी बहुत सी बाते होंगी अभी चलती हूँ बाई बाई टेक केर